नमस्कार, मैं सुषमा त्यागी आप सबों का Mollie's Kitchen में स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा, दिवाली के साथ साथ सर्दियों ने दे दी है दस्तक और ऐसे में बाजार में आ रहे हैं हरे प्याज, जिसे कि हम Spring Onion भी कहते हैं। तो इसी हरे प्याज और आलू की मैंने एक बहुत ही सिंपल और बहुत ही टेस्टी सब्जी बनाई है और इसकी recipe अपने दोस्तों के साथ शेयर कर रही हूँ। साथ ही साथ इस सब्जी में मैंने एक थोड़ा सा किया है ट्विस्ट, तो इस ट्विस्ट को देखने के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो चलिए बनाते हैं हरे प्याज और आलू की बहुत ही टेस्टी सब्जी। तो ये हरे प्याज के जो प्याज होते हैं ना, बल्ब जो होते हैं, उसको मैंने काट कर उसके छिलके उतार लिए हैं। ये जनरली सफ़ेद रंग का ही होता है और इसको मैंने रफली चॉप कर रखा। तो ये देखिए, इस तरीके से मैं इसको रफली चॉप कर रही हूँ और ये सब्जी में ही इसको हम यूज़ भी करने वाले हैं, इसे हम फेंकेंगे नहीं। तो ये हमारे सभी प्याज कट चुके हैं। अब जो हमारे पत्ते थे ना, उनको मैंने अच्छे तरीके से जो बीच की हार्ड जो डंठल होती है उसे निकाल देना है और उसको फिर मैंने नाइफ़ की हेल्प से फाइनली एकदम पतला पतला करके इसको कर लिया है चॉप। तो ये देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसके आप पकौड़े बना सकते हो, पराठे बना सकते हो और सब्जी तो वाकई बहुत अच्छी लगती है। इसे आप दाल में डाल के बनाओ ना तो उसका स्वाद भी बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ मैंने प्याज काट लिए थे अपने Spring Onion और उनको पानी में दो तीन बार धो लिया अच्छी तरीके से और छन्नी में छान कर रख दिया ताकि उसका एक्सेस वाटर निकल जाए। और साथ ही साथ यहाँ मैं आलू के छिलके उतार रही हूँ और इन आलू को मैंने थोड़ा-थोड़ा स्क्वायर शेप में इस तरीके से मैंने कट कर लिया, ना ही ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा मोटा। तो मीडियम साइज के मैंने एक आलू लिया था और उसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया और उसे भी मैंने अच्छी तरीके से धो के रख दिया। अब यहाँ सात से आठ मैंने ली है लहसुन की कलियाँ और इसको मैंने ग्रेटर की हेल्प से अच्छी तरीके से ग्रेट कर दिया। आप चाहें तो इसे कूट भी सकते हैं या मिक्सर जार में इसको पीस भी सकते हैं। कढ़ाई में लिया है मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि ये सब्जी मस्टर्ड ऑयल में ही बनती है। जैसे ही तेल गर्म हुआ इसमें मैंने डाला है जीरा हाफ टी एस पी, साथ ही साथ डाला है वन फोर्थ टी एस पी डाला है हींग और इसमें ऐड कर रही हूँ वन फोर्थ टी एस पी ही मेथी दाना। इसका स्वाद इस सब्जी में बहुत ही अच्छा आता है। जैसे ये चटक गया तो जो हमने अपने लहसुन ग्रेट करके रखे थे ना, उसे डाल दिया है और उसे हम चलाएंगे तब तक कि जब तक कि इससे कच्चापन जो है लहसुन का वो दूर ना हो जाए और इसकी खुशबू भीनी भीनी ना बहुत अच्छी लगती है सर्दियों के मौसम में। तो अच्छी तरीके से हमारे लहसुन भुन चुके। अब जो हमने वाइट बल्ब था ना प्याज का, जिसको कि हमने कट करके रखा था, उसे हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भुनने वाले हैं। भूनते समय हम इसमें डालने वाले हैं स्वाद अनुसार नमक और हल्दी, ताकि ये जो भुनने का प्रोसेस है थोड़ा सा फास्ट हो जाए। तो ये अच्छी तरीके से हमारे प्याज भुन चुके हैं। तो ये देखिए मैंने हल्दी भी डाल दिया और पहले मैंने इसमें नमक भी डाल दिया था। फ्लेम हमारा यहाँ पर मीडियम ही रहेगा। जब ये अच्छी तरीके से भुन जाएगा, याद रहे इसे हमें लाल नहीं करना है, बस इसे हमें हल्का सा ट्रांसलूसेंट करना है। और अब इसमें जो हमने आलू कट करके रखा था ना, उसे भी मैंने डाल दिया। अब इसे भी हम लगातार चलाते हुए आलूओं को प्याज और लहसुन के साथ भुनने वाले हैं। तो इसका स्वाद जो होगा, जब आलू थोड़ा सा भुन जाएगा ना, तो इस सब्जी में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आने वाला। अब जो इसमें मैंने ट्विस्ट किया है, तो ये देखिए मैंने अपने किचन के कबर्ड्स खोले हैं। अब आप सोचो कि मैंने इसमें क्या किया होगा। जी हाँ, आपने सही गेस किया, इसमें मैं डाल रही हूँ बेसन। तो आज मैं बना रही हूँ हरे प्याज आलू की सब्जी बेसन के साथ। तो इधर देखिए हमारे आलू प्याज अच्छी तरीके से भुन रहे हैं। मीडियम फ्लेम है हमारा, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच ना करें और ढक कर पकाएं। और इधर दो से तीन चम्मच मैंने लिया है बेसन, और इसको जो तड़का पैन होता है ना, उसमें हम इसको करने वाले हैं रोस्ट। तो मोटा बेसन हो या पतला बेसन हो, आप कोई भी बेसन यूज़ कर सकते हैं। और एकदम लो फ्लेम पर इस बेसन को हम तब तक भुनेंगे जब तक कि इसमें से भीनी भीनी खुशबू ना आने लगे और इसका कलर भी हल्का सा चेंज हो जाएगा, हल्का सा थोड़ा सा डार्क ब्राउन हो जाएगा। तो ये देखिए हमारे बेसन अच्छी तरीके से भुन चुके। फ्लेम को स्विच ऑफ करके इसको मैंने ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। और अब इधर चेक करते हैं तो देखिए हमारे आलू भी अच्छी तरीके से भुन रहे हैं। अब इसमें मैंने इसके सब्जी के स्वाद को इन्हेंस करने के लिए इसमें करीबन डेढ़ से दो चम्मच धनिया पाउडर डाला है, जो कि मैंने घर में ही पीसा था। और साथ ही साथ कलर के लिए मैंने यहाँ काश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है वन टी एस पी। आप यदि तीखा पसंद करते हैं तो नॉर्मल मिर्ची भी इसमें डाल सकते हैं। अच्छी तरीके से भुन रही थी, बट ये तली में थोड़ा सा लग रहा था क्योंकि मैं इसे बहुत कम तेल में बना रही हूँ, तो हल्का सा इसमें पानी डाल दिया ताकि मसाले हमारे आलूओं के साथ अच्छी तरीके से पक जाएं। इसको ढककर हमने पकने के लिए करीबन एक से दो मिनट के लिए छोड़ दिया था। तो देखिए आलू हमारे पूरे तो नहीं गले हैं, हाँ फिफ्टी परसेंट आलू जो है हमारे गल चुके हैं और पानी भी जो हमने ऐड किया था वो भी हल्का सा सूख गया है। तो अब इसमें हम ऐड करने वाले हैं हमारे Spring Onion, जिसको कि मैंने फाइनली चॉप करके रखा था और धो के रखा था। पानी पूरा निकल चुका था क्योंकि मैंने इसे छन्नी में डाल रखा था। अब इसे हम डालकर मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरीके से इस हरे प्याज को आलूओं के साथ हम भुनने वाले हैं। इस समय हमारा फ्लेम एकदम लो रहेगा ताकि हमारे प्याज अच्छी तरीके से भुन जाए, अदरवाइज ये हमारी तली में लग जाएंगे। बीच बीच में इसको ढकते हुए हमें पकाना है और चलाते रहना है। तो धीरे धीरे आप देखेंगे ना कि जो हमारे Spring Onion है उसमें से थोड़ा सा पानी रिलीज़ होने लगा, क्योंकि ये ताज़े हैं और ताज़ी पत्तियों से तो पानी थोड़ा सा रिलीज़ होता ही है। तो ये अच्छी तरीके से इसको हम भूनते रहेंगे। करीबन पूरा सब्जी बनाने में मेरे को पाँच से छः मिनट का टाइम लगा है। अब हमारे प्याज भी हल्के से भुन चुके थे और पानी इसका हल्का सा था, तो ये पानी चला जाए और इसमें एक बहुत अच्छी सी खुशबू और टेस्ट आए, इसके लिए जो हमने बेसन रोस्ट करके रखा था ना, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो ऐसा करने से क्या होगा, जो कि हमारे हरे प्याज से जो पानी रिलीज़ हुआ था, एक तो बेसन उसे अच्छे तरीके से सोख कर लेगा और साथ ही साथ इसे स्वाद जो होगा इसका बहुत ही अच्छा आने वाला है। तो नॉर्मल हरे प्याज और आलू की सब्जी खाई होगी, बट बेसन के साथ आपने नहीं खाई होगी, तो इसे ज़रूर बनाएं। और इसमें मैंने थोड़ा सा चीनी स्प्रिंकल कर दिया था ताकि इसका स्वाद थोड़ा सा और इन्हेंस हो जाए। ये टोटली ऑप्शनल है, आप यदि चाहें तो चीनी ना डालें। मैंने वन फोर्थ टी एस पी ही इसमें चीनी डाली थी। तो ये देखिए हमारी सब्जी बनकर हो गई है तैयार। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलें।
साथ ही साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो इस सब्जी को परोसने से पहले इसमें गर्मा गर्म घी ज़रूर डालें और गर्मा गर्म चपाती और पराठे के साथ इंजॉय करें। Thanks for watching, bye bye, फिर मिलती।